हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel marine world में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे भारत के वो ड्रीम कॉलेजेस जिनमें जाने के लिए मरते हैं स्टूडेंट्स। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। 12वीं पास करने के बाद जब स्टूडेंट आगे कुछ करने का विचार करता है तो उसके दिमाग में कुछ ऐसे कॉलेजेस आने लगते हैं जो उसके ड्रीम कॉलेज होते हैं। भारत में ऐसे बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिनमें जाना स्टूडेंट्स के लिए एक सपने की तरह होता है। वो कॉलेज जिनमें जाने से उनकी लाइफ सेट सी हो जाती है। इंजीनियरिंग और मेडिकल के छात्रों के अलग अलग ड्रीम कॉलेजेस होते हैं, जैसे कि पहले नंबर पर आता है JNU। Jawaharlal Nehru विश्वविद्यालय हमेशा ट्रेंड में बना रहता है क्योंकि यहाँ की अलग ही लाइफस्टाइल है। यहाँ आपको पढ़ाई के साथ साथ बाकी की बहुत सारी सुख सुविधाएं मिलती हैं। कक्षा 12वीं के बाद जब स्टूडेंट ग्रेजुएशन करने का विचार करता है तो उसे लगता है कि काश JNU मिल जाए। यहाँ पर आपको एक अच्छी कैंपस लाइफ मिलती है और स्टूडेंट खुद के हिसाब से खुद को एक्सप्लोर करता है और यही वजह है कि ये ड्रीम कॉलेजेस में से एक है। दूसरे नंबर पर आता है AIIMS Delhi. All India Institute of Medical Sciences में जाने के लिए हर एक मेडिकल का स्टूडेंट मरता है। कक्षा 12वीं के बाद मेडिकल एग्ज़ाम की तैयारी करने का पहला उद्देश्य एम्स में जाना होता है और वो भी दिल्ली में। इसके लिए उन्हें खूब मेहनत करनी होती है। एम्स में जाने की चाहत इसलिए होती है क्योंकि वहाँ से आप बेहतर डॉक्टर बनकर निकलते हैं और बहुत अच्छी जगह आपको जॉब मिलती है। इस लिस्ट में कुछ IIT संस्थान भी हैं। हर एक IIT best है, हम ये तो नहीं कह सकते हैं क्योंकि अब बहुत सारे IIT colleges खुल गए हैं, लेकिन स्टूडेंट्स के ड्रीम IIT colleges में सबसे पहला नाम आता है IIT Bombay में कंप्यूटर साइंस ब्रांच का। यहाँ जाने के लिए आप पहले 100 में रैंक लानी होती है अगर आप कंप्यूटर ब्रांच चाहते हैं तो। हर एक स्टूडेंट का सपना इसी कॉलेज में जाना होता है। इसके अलावा IIT Delhi में मैकेनिकल, IIT Kanpur में सिविल भी स्टूडेंट का ड्रीम प्रोजेक्ट होता है। पहले नंबर पर आता है NIT। NIT यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी, जिसमें आपका दाखिला JEE main के द्वारा होता है। वैसे कई सारे NIT colleges हैं, लेकिन सबसे अधिक मांग है NIT Allahabad की, जो कि बेहतर पैकेज के लिए जाना जाता है। इसके अलावा NIT Trichy और NIT Bhopal के साथ साथ NIT Jaipur भी हमेशा पहली ख्वाहिश के तौर पर उभर कर सामने आते रहे हैं। दूसरे नंबर पर आता है IIM Ahmedabad. वैसे ग्रेजुएशन के बाद MBA करने के बहुत सारे कॉलेजेस हैं, लेकिन सबसे अधिक चाहत हर किसी को IIM Ahmedabad की होती है। अगर कोई स्टूडेंट इकोनॉमी की दुनिया में अपना नाम करना चाहता है तो वो यहाँ जाने की ख्वाहिश रखता है। ये हर एक MBA student का ड्रीम होता है। यहाँ जाने के लिए यहाँ जाने के बाद आपको बहुत बड़े संस्थान में अच्छे पैकेज के साथ नौकरी मिलनी तय हो जाती है। तीसरे नंबर पर आता है BITS Pilani, Birla Institute of Technology and Sciences. यह एक प्राइवेट संस्थान है जहां जाने के लिए स्टूडेंट्स को खूब मेहनत करनी होती है और उतनी ही अधिक चाहत उसके मन में बढ़ रही होती है। ये कॉलेज अपना एग्ज़ाम अलग से लेता है और हर साल लाखों बच्चे इसका एग्ज़ाम देते हैं। अपने बेहतर कैंपस, बेहतर Placement के लिए ये कॉलेज बहुत फेमस है। यहाँ से अगर इंजीनियरिंग की डिग्री ले लेते हैं तो आपको सफल कहा जा सकता है। चौथे नंबर पर आता है Indian Institute of Mass Communication, IIMC, Indian Institute of Mass Communication Delhi. ये कॉलेज उन छात्रों के लिए ड्रीम कॉलेज होता है जो पत्रकारिता के क्षेत्र में अपना कैरियर बनाना चाहते हैं। उनका एडमिशन यहाँ हो गया तो समझो जीवन सफल हो गया। IIMC से डिग्री मिलने के बाद आपको कई सारे बड़े मीडिया संस्थान में नौकरी मिल जाती है। एक बात आपको ये समझनी होगी कि ड्रीम कॉलेज में जाने से ज़्यादा ज़रूरी है उस पढ़ाई का पूरा ज्ञान लेना जो आप करने जा रहे हैं। इन संस्थानों में अगर आप नहीं भी जा पाएँ तो ये नहीं कि आप कुछ नहीं कर सकते, बल्कि इसका अर्थ है कि अब दूसरे कॉलेजेस में जाकर आपको अपनी लाइफ बेहतर बनानी है। दोस्तों, भारत के ड्रीम कॉलेजेस के बारे में ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।